Hello friends, welcome to my channel. In this video हम सीखेंगे कि आप कितना पैसा saving bank account में deposit कर सकते हैं या कितना पैसा आप saving bank account से withdraw कर सकते हैं जिससे आपको Income Tax का नोटिस नहीं आए या Income Tax एक्ट आपका कितने का फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन को track कर सकता है। ओके, तो इन्हीं लिमिट्स के बारे में हम सीखेंगे इस Video में कि आप कितना पैसा deposit करेंगे तो आपको Income Tax से कोई भी नोटिस नहीं आएगा। सो saving bank account की बात करेंगे इस Video में और रेफरेंस में दूंगा सेक्शन का, section 285BA, और इसमें हम सीखेंगे cash deposit limits and cash withdrawal limits, जिससे आपको income tax act sorry income tax department से कोई भी नोटिस नहीं आए या Income Tax department के पास आपकी इंफॉर्मेशन नहीं जाए। ओके, <coughs> सो एक saving bank account में आपका सॉरी कोई भी बैंक में आपका saving bank account है, ओके, और उसमें आप cash deposit करते हैं या कैश विड्रॉल करते हैं, कितना? मोर देन 10 लैक्स। अगर आपने more than 10 lakhs cash deposit किया है या कैश विड्रॉल किया है एक फाइनेंशियल ईयर में, ओके, देन बैंक क्या करेगी, उसकी ट्रांजैक्शन की इंफॉर्मेशन Income Tax department को दे देगी। क्यों? Because as per section 285BA ये कुछ specified transactions होते हैं जिनकी इंफॉर्मेशन बैंक को देनी पड़ती है Income Tax department को। इसलिए जैसे ही ये 10 लैक्स की लिमिट एक्सीड होगी, whether your transaction your transaction is in <coughs> one transaction, like आप 10 लैक्स का ट्रांजैक्शन एक बार में कर रहे हैं या वन और मोर ट्रांजैक्शंस में कर रहे हैं, लाइक पहले 2 लैक्स देन 5 लैक्स फिर 5 लैक्स, ऐसे वेदर आप एक ट्रांजैक्शन में ये लिमिट क्रॉस करें या दो या तीन या पांच ट्रांजैक्शंस में क्रॉस करें, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जैसे ही 10 लैक्स की लिमिट क्रॉस होगी, बैंक के ऊपर ये लाइबिलिटी रहेगी कि वो Income Tax department को ये इंफॉर्मेशन देगी। ओके, तो कुछ एग्जांपल से लेते हैं। In one financial year Ram जो है वो deposit करता है अपने saving account में 12 लैक्स, तो इसमें जो लिमिट है 10 लैक्स की वो एक्सीड हो गई। तो जैसे ही ये लिमिट एक्सीड हो गई, बैंक के ऊपर ये लाइबिलिटी है कि वो Income Tax department को इसकी इंफॉर्मेशन देगा। Okay, second example is Ram ने withdraw किए हैं वन इलेवन लैक्स। ओके, अब 11 लैक्स withdraw भी किए हैं तो भी saving account से इसने withdraw किए हैं, इसमें 10 लैक्स की लिमिट एक्सीड हो गई। <clears throat> या तो उसने deposit किए हैं मोर देन 10 लैक्स, या अगर withdraw भी किए हैं मोर देन 10 लैक्स, तब भी बैंक क्या करेगी, उसकी इंफॉर्मेशन Income Tax department को देगी। <clears throat> अब राम जो है वो क्या कर रहा है, deposit कर रहा है कैश कैसे, इन पार्ट्स। लाइक पहले उसने फाइव लैक्स deposit किए, then three lakh, then four lakh, तो टोटल एक्सीड हो गया टेन लैक्स से। तो जैसे ही टोटल एक्सीड हो गया, अगेन बैंक के ऊपर लाइबिलिटी है कि वो इंफॉर्मेशन Income Tax department को भेज देगी, रिपोर्ट कर देगी। ओके, अब अगर राम ने withdraw किए हैं कैश इन पार्ट्स, पहले फाइव लैक्स, फिर थ्री लैक्स, फिर फोर लैक्स, ऐसे withdraw किए हैं और लिमिट एक्सीड हो रही है more than ten lakhs, then bank क्या करेगा, उसको रिपोर्ट कर देगा। सो, अब इसके बाद क्या होता है, इसके बाद का भी मैं बताता हूँ। जैसे ही बैंक रिपोर्ट करता है इन specified financial transactions को, ये जो कुछ ट्रांजैक्शंस मैंने बताया ये सब होते हैं specified financial transactions. ऐसे और भी होते हैं, करंट अकाउंट्स के केस में अलग चीज़ होती है, फिक्स्ड deposit के के केस में अलग चीज़ होती है। तो अभी तो हम खाली सेविंग बैंक के अकाउंट की बात कर रहे हैं, but there are multiple transactions like this. Okay, इन्हें हम कहते हैं specified financial transactions. ये ऐसे ट्रांजैक्शंस होते हैं, जैसे ही ये ट्रांजैक्शन कोई भी बैंक में करता है तो बैंक के ऊपर ये लाइबिलिटी होती है कि वो ये सारी ट्रांजैक्शंस की डिटेल्स रिपोर्ट कर दे किसको, Income Tax department को। ओके, अब इसके बाद Income Tax department क्या करता है, आपको नोटिस भेज सकता है, आपसे एक्सप्लेनेशन मांग सकता है कि आपके ये जो इनकम है इसकी सोर्स क्या है, या ये जो पैसा आप ट्रांजैक्शन कर रहे हैं इसका सोर्स क्या है। ओके, या और भी कई तरह का एक्सप्लेनेशन मांग सकते हैं। ओके, और अगर आपने Income Tax रिटर्न भरा है तो पहले तो वो क्या करेगा, Income Tax department पहले वेरीफाई करेगा कि आपने जो आईटीआर फाइल किया है वो उसमें जो भी इंफॉर्मेशन इनकम आपने शो की है वो रीज़नेबल लग रही है या नहीं लग रही है इन ट्रांजैक्शंस के हिसाब से। लाइक आपने इनकम शो कर रखी है सपोज टू करोड़ थ्री करोड़ आपकी इनकम है पर एनम, और आपने ट्रांजैक्शंस किए हैं ये मोर देन टेन लैक्स के in one particular financial year, then income tax को अगर लगेगा कि कोई मतलब अनरीजनेबल नहीं लग रहा है Income Tax को, तो इन, आपको नोटिस वोटिस कुछ नहीं आएगा। बट अगर आपने इनकम अपनी शो कर रखी है like three point five lakhs, then income tax department आपसे डेफिनेटली उस इनकम का सोर्स पूछ सकता है या किसी भी तरह का एक्सप्लेनेशन मांग सकता है आपसे थ्रू नोटिस। ओके, और जैसा कि मैंने बताया, it is also possible that income tax department आपसे किसी भी तरह का एक्सप्लेनेशन नहीं मांगे, बिकॉज आपने जो आईटीआर फाइल किया है उसके अकॉर्डिंग Income Tax department को लग रहा है कि आपकी जो जो ट्रांजैक्शंस हैं वो रीज़नेबल है, इतना कुछ मतलब आपने इनकम भी इतनी शो कर रखी है उन ट्रांजैक्शंस के हिसाब से, तो ऐसा भी हो सकता है कि Income Tax department आपको कोई भी एक्सप्लेनेशन या सोर्स नहीं पूछे, ओके।